सोमनाथ ज्योतिर्लिंग, जो कि 12 ज्योतिर्लिंगों में सबसे प्रथम ज्योतिर्लिंग माना जाता है, कैसे हुई थी उसकी उत्पत्ति, इसी विषय पे हमारा यह वीडियो है। नमस्ते प्रिय दर्शकों, महात्मा दक्ष ने अश्विनी आदि अपनी 27 कन्याओं का विवाह चंद्रमा के साथ किया था। चंद्र को अपने पति के रूप में पाकर वे सब विशेष रूप से सुंदर लग रही थी और चंद्रमा भी उन सबको पाकर निरंतर सुशोभित लग रहा था। लेकिन उन सभी पत्नियों में से एक थी रोहिणी। केवल वह एक ही चंद्र को अधिक प्रिय थी, इसलिए बाकी सभी स्त्री दुखी होकर अपने पिता के पास गई और अपना दुख अपने पिता को बताया, जिसे सुनकर दक्ष को दुख हुआ। उन्होंने चंद्र के पास जाकर शांति से चंद्र को समझाया और कहा कि इस प्रकार का वर्तन करना आपके लिए योग्य नहीं है। लेकिन चंद्र ने उनकी बात नहीं मानी और केवल रोहिणी में आसक्त होकर अपनी दूसरी पत्नियों के प्रति कभी सत्कार नहीं किया। इस बार जब दक्ष को पता चला तो उनको काफी दुख हुआ और इसलिए उन्होंने चंद्र से कहा कि मेरे पूर्व समझाने के बावजूद तुमने अपना वर्तन नहीं सुधारा, तो तुम अब क्षय रोगी हो जाओ। चंद्र उसी क्षण क्षय रोगी बन गया और उसी समय चंद्र क्षीण हो गया। सभी देव तथा ऋषि विह्वल होकर दुखी हो उठे और अब क्या किया जाए ये सोचने लगे। चंद्र ने भी इंद्र आदि देवों को विनती की, इसलिए देव और वशिष्ठ आदि ऋषि ब्रह्मा जी की शरण में गए। तब ब्रह्मा जी ने इसका उपाय बताते हुए कहा कि चंद्र को प्रभास नाम के उत्तम तीर्थ में देवों के साथ जाना होगा और वहां मृत्युंजय की विधि से शिव की आराधना करनी होगी। वहां अपने समक्ष शिव का स्थापन कर चंद्र वहां तप करे, जिससे प्रसन्न होकर शिव उनको क्षय रोग से मुक्त करेंगे। ब्रह्मा जी से ऐसा वचन सुनकर सभी देव, ऋषि और चंद्र प्रभास तीर्थ गए। वहां जाकर सभी ने सरस्वती आदि श्रेष्ठ तीर्थों का आवाहन किया और पार्थिव शिवलिंग की स्थापना कर मृत्युंजय की विधान पूर्वक पूजा की। फिर सभी देव और ऋषि चंद्र को वहां छोड़ अपने स्थान पर गए। चंद्र ने छह महीनों तक अस्खलित तप किया और दस करोड़ मृत्युंजय मंत्र का जाप कर शिव का ध्यान किया। चंद्र को ऐसी स्थिति में देख शिव प्रसन्न हुए और चंद्र को वरदान मांगने के लिए कहा। तब चंद्र ने कहा कि आप अगर प्रसन्न हुए हो तो मेरे शरीर का यह क्षय रोग दूर करे और मेरे अपराध को क्षमा करे। तब शिव ने कहा कि पंद्रह दिनों तक आपकी कला हर रोज क्षय हो यानी कम हो और दूसरे पंद्रह दिनों में निरंतर वह कला बढ़ती रहेगी। फिर चंद्र ने उत्तम भक्ति से शिव की स्तुति की, इसलिए भगवान शिव देवों के उस क्षेत्र के महात्म्य और चंद्र के यश के लिए चंद्र के नाम से वहां रहे और सोमेश्वर नाम से तीनों लोकों में प्रसिद्ध हुए।
सोमेश्वर यानी सोमनाथ, जहां पूजा करने से क्षय और कुष्ठ आदि रोगों का नाश होता है। यह थी सबसे पहले jyotirling सोमनाथ ज्योतिर्लिंग की उत्पत्ति की कहानी। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी दर्शकों, तब तक वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। इसी प्रकार की और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओम नमः शिवाय।